Hey everyone, welcome back to my channel Biopost. तो आज के इस वीडियो हम देखने वाले हैं रिगार्डिंग Commitment, Cell Commitment क्या होता है, Commitment के कितने स्टेजेस होते हैं, ये सब कुछ हम इस वीडियो में देखेंगे। So let's get started with what do you mean by cell fate और Cell Commitment मतलब क्या। पहले हम देखेंगे कि Cell Fate मतलब क्या। Cell Fate मतलब क्या। अब कि, कोई भी एक सेल उसकी फ्यूचर आइडेंटिटी, उस सेल की फ्यूचर आइडेंटिटी को आइडेंटिटी कि वो फ्यूचर में जाके क्या बनने वाला है, उसका जो फेट होगा कि वो फ्यूचर में जाके क्या बनने वाला है, इसे हम क्या कहते हैं, इसे हम कहते हैं Cell Fate. अब हम देखेंगे कि Cell Commitment मतलब क्या, what do you mean by cell commitment. So cell commitment मतलब किसी भी एक सेल की एबिलिटी या फिर कैपेसिटी की वो एक दूसरे सेल में डिफर-, डिफ्रेंशिएट कर पाए, किसी एक पर्टिकुलर काइंड ऑफ सेल में डिफ्रेंशिएट कर पाए, उसे हम क्या कहते हैं, उसे हम कहते हैं कम-, Cell Commitment. फिर से सुन लीजिए कि Cell Commitment मतलब क्या। Cell Commitment is nothing but कि एक सेल की कैपेसिटी या फिर एब-, एबिलिटी कि वो एक, अ, कि वो एक पर्टिकुलर काइंड ऑफ सेल में डिफ्रेंशिएट हो जाए, उसे हम कहते हैं Cell Commitment. फॉर एग्जांपल, ये एक सेल है और इस, ये सेल अगर डिफ्रेंशिएट कर जाए स्किन सेल में, ये डिफ्रेंशिएट किसमें डिफ्रेंशिएट करेगी, स्किन सेल में, तो ये सेल की Commitment क्या होगी कि वो फ्यूचर में जाके इस सेल की एबिलिटी क्या होगी, कि कैपेसिटी क्या होगी कि ये फ्यूचर में जाके क्या बनने वाली है, ये बनने वाली है स्किन सेल। सो ये cell, so cell commitment is nothing but capacity of cell या फिर ability of cell to differentiate into particular kind of cell is nothing but cell commitment. अब हम देखेंगे कि stages of stages of commitment, कितने स्टेजेस होते हैं Commitment के। So basically there are two stages of commitment. एक होती है स्पेसिफिकेशन, स्पेसिफिकेशन और दूसरी होती है डिटर्मिनेशन, दूसरी होती है determination. So there are two stages of commitment, एक होती है स्पेसिफिकेशन और दूसरी होती है डिटर्मिनेशन। सो हम एक एक करके दोनों स्टेजेस डिस्कस कर लेंगे। First we will discuss about specification, then we will discuss about determination. अब स्पेसिफिकेशन मतलब क्या? अब स्पेसिफिकेशन मतलब कि the fate of cell और tissue is said to be specified when they are able to differentiate autonomously when placed in a neutral environment. Neutral environment मतलब पेट्री डिश या फिर, अ, टेस्ट ट्यूब। अब फॉर एग्जाम हम एक एग्जाम्पल लेके स्पेसिफिकेशन एक्सप्लेन कर लेते हैं। फॉर एग्जाम्पल ये एक सेल है और इस सेल को हम अगर एक पेट्री डिश में ग्रो करने के लिए रख दें तो ये सेल क्या बनाएगी, ये सेल ऑटोनॉमसली डिवाइड हो, होती जाएगी और ये खुद का फेट बनाएगी, जो भी उसका फेट होगा वो बनाएगी। फॉर एग्जाम्पल इस सेल का फेट है कि ये सेल आगे जाके क्या बनाने वाली है, स्किन सेल।
स्किन सेल, तो ये अगर हमने न्यूट्रल एनवायरनमेंट में अगर इसे रख दिया तो ये क्या बनाएंगे, ये बना, ये स्किन सेल ही बनाएंगे। अब अगर इस सेल को अगर हमने किसी दूसरे रीजन में ट्रांसप्लांटेशन करवा, करवा दिया, फॉर एग्जांपल ये सेल है, ये इसका जो फेट है ये आगे जाके क्या बनने वाली है, स्किन सेल। लेकिन अगर फॉर एग्जांपल ये एक एम्ब्रियो है और एम्ब्रियो का ये जो रीजन है, ये रीजन आगे जाके क्या बनने वाला है, ये रीजन आगे, आगे जाके बनने वाला है न, नर्वस टिश्यू। आगे जाने क्या बन रहा है, नर्वस टिश्यू का ये नर्वस टिश्यू इसका फेट है इस रीजन का। अगर हमने ये सेल जो इसका फेट क्या है, ये इसका फेट क्या है कि ये आगे जाके स्किन सेल बनने वाले है, लेकिन अगर इस सेल को हमने ये रीजन में डाल दे, नर्वस टिश्यू के रीजन में डाल दे, तो ये इसका फेट चेंज कर देगी, ये सेल अपना फेट चेंज कर देगी, ये अब स्किन सेल नहीं बनाएगी, ये अब स्किन सेल नहीं बनाएगी, ये अब क्या बनाएगी, नर्वस टिश्यू बनाएगी। तो स्पेसिफिकेशन का यही मतलब है, अगर हमने किसी भी एक सेल को अगर न्यूट्रल एनवायरनमेंट दिया तो ये खुद का फेट बनाएगी, तो ये क्या बनाएगी, खुद का फेट बनाएगी। अगर हमने इस सेल को न्यूट्रल एनवायरनमेंट दिया तो, न्यूट्रल एनवायरनमेंट प्रोवाइड किया तो। लेकिन अगर इस सेल को हमने किसी अदर रीजन में ट्रांसप्लांटेशन करवा दिया, जैसे कि नर्वस टिश्यू के रीजन में अगर ट्रांसप्लांटेशन करवा दिया, तो ये स्किन सेल नहीं बनाएगी, ये क्या बनाएगी, ये बनाएगी nervous tissue. So this type of commitment is nothing but specification. अब स्पेसिफिकेशन में जो पॉइंट्स हमें रिमेंबर करने पड़ते हैं वो क्या है कि ये जो सेल्स होते हैं, स्पेसिफिकेशन के जो सेल्स होते हैं वो बेसिकली उनका जो फेट होता है वो उनका जो फेट होता है वो, वो फेट वो रिवर्स कर सकते हैं। वो फेट कैसे कर सकते हैं, वो उनका फेट रिवर्स कर सकते हैं। जैसे हमने देखा कि हमने एक सेल को अगर हमने नर्वस टिश्यू के रीजन में अगर डाल दिया, ये सेल बनने तो वाली थी स्किन सेल, लेकिन बन क्या गई, नर्वस टिश्यू की सेल, नर्वस टिश्यू की सेल। क्यों? क्योंकि ये जो स्पेसिफिकेशन के जो सेल्स होते हैं वो अपना फेट रिवर्स कर सकते हैं, they can commit their fate reverse. So this is nothing but specification, this is nothing but cell specification. अब हम देखेंगे सेल डिटर्मिनेशन मतलब क्या। This is the second stage of cell commitment. जो सेल डिटर्मिनेशन होता है वो क्या होता है, सेल Commitment का सेकेंड स्टेज होती है। अब सेल डिटर्मिनेशन मतलब क्या, अगर हमने एक पर्टिकुलर सेल लिया, अगर हमने उसे न्यूट्रल एनवायरनमेंट प्रोवाइड किया, न्यूट्रल एनवायरनमेंट प्रोवाइड किया, तो अगर न्यूट्रल एनवायरनमेंट में ये खुद का ही फेट बनाएगी। फॉर एग्जांपल ये सेल आगे जाके क्या बनने वाली है, स्किन सेल बनने वाली है। तो अगर हमने इसे न्यूट्रल एनवायरनमेंट में डाल दिया, अगर इसे हमने न्यूट्रल एनवायरनमेंट प्रोवाइड किया, तो ये आगे जाके क्या बनने वाली है, स्किन सेल ही बनने वाली है। लेकिन अगर इस सेल को हमने फॉर एग्जांपल ये एक एम्ब्रियो है और एम्ब्रियो का ये जो पार्ट है ये क्या बनने वाले है, आगे जाके ये बनने वाला है नर्वस टिश्यू। अगर इस सेल को हमने नर्वस टिश्यू में ट्रांसप्लांटेशन करवा दिया, इस टिश्यू को हमने नर्वस टिश्यू में ट्रांसप्लांटेशन करवा दिया, तो ये आगे जाके नर्वस टिश्यू बनेगी क्या? नहीं, ये आगे जाके क्या बनेगी? ये बनेगी स्किन सेल ही बनेगी। सो सेल डिटर्मिनेशन मतलब क्या कि अगर हमने किसी भी सेल को अगर किसी अलग रीजन में भी प्लेस कर दिया तो भी वो अपना फेट चेंज नहीं करेंगी, वो सेल वही फेट बनाएँगी जो उसका फेट डिटरमाइन था। इस सेल का फेट क्या डिटरमाइन था कि ये सेल आगे जाके बन, क्या बनने वाली है, स्किन सेल ही बनने वाली है। तो अगर इस सेल को हमने कोई भी रीजन में डाल दिया, जैसे हमने नर्वस टिश्यू के रीजन में डाल दिया, तो ये नर्वस टिश्यू बनाएगी क्या? नहीं, ये क्या बनाने वाली है, ये बनाने वाली है skin cell. So cell determination का मतलब ही यही है कि अगर हमने कोई भी सेल को किसी भी रीजन में डाल दिया तो वो सेल उस रीजन का फेट नहीं डिटरमाइन डिटरमाइन करेगी, वो खुद का ही फेट बनाएगी। That is nothing but cell determination. अब कुछ पॉइंट सेल डिटर्मिनेशन को लेके कि सेल डिटर्मिनेशन में सेल अपना जो फेट होता है वो रिवर्स नहीं करती, irreversible, they are irreversible, they are irreversible, वो अपना फेट नहीं बदलती, उनका फेट जो होता है वो डिटरमाइन होता है। अगर उन सेल को किसी भी रीजन में डाल दे वो अपना फेट कंटिन्यू करेंगे, उस रीजन का फेट नहीं बनाएँगे। लेकिन जैसे हमने स्पेसिफिकेशन में देखा, अगर हमने सेल को दूसरे रीजन में डाल दिया तो वो उनका फेट चेंज कर देती है, उस रीजन का फेट बनाती है। सो स्पेसिफिकेशन और डिटर्मिनेशन में यही फ़र्क है कि जो सेल डिटरमाइन होता है वो उन, वो उनका फेट चेंज नहीं करते, लेकिन जो सेल स्पेसिफाइड होते हैं वो अपना फेट चेंज कर लेते हैं अगर हमने किसी अलग रीजन में उन्हें डाल दे तो। सो I hope आपको समझ में आ गया होगा कि सेल कमिटमेंट मतलब क्या, सेल्स के कितने स्टेजेस होते हैं, एक होता है स्पेसिफिकेशन और दूसरा होता है डिटर्मिनेशन। सो I hope आपको समझ में आ गया होगा what do you mean by commitment, stages of commitment. ये जो टर्म्स होते हैं वो बेसिकली Developmental Biology में बहुत बार पूछे जाते हैं, मतलब बहुत बार आते हैं। और ये अगर ये टर्म्स ही अगर आपको पता नहीं होगा तो आपको Developmental Biology अच्छे, अच्छे से समझ में नहीं आएगा। सो I hope आपको, अ, सेल कमिटमेंट और Stages of Commitment समझ में आ गया होगा। So please do like, share and comment to my and subscribe to my channel. It will be really helpful for me. So thank you.